सवाल है कि सर हमने दोबारा ये मैसेज लिख रहा हूँ, 2019 में एक ज़मीन खरीद किए और उस वक्त ऑनलाइन हमने चेक करके और हार्ड कॉपी भी चेक करके ज़मीन खरीद किए और उसमें जो बेच रहा था उसके पास केवाला रसीद और जो है शुद्धि पत्र जो है सब कुछ है, पर ये जब पर जब हमने उसका दाखिल खारिज के लिए अप्लाई किए तो सीओ ने रिजेक्ट कर दिया और कमेंट में लिखा कि ये बिहार सरकार ज़मीन है, अब जो है ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। देखिए सबसे बड़ी बात है कि अगर आप एक तरह से न्यायालय में जाएंगे तो आप अगर ज़मीन बेचे हैं, रजिस्ट्री कराएं, जो भी आपके खर्च हुए हैं उसके साथ साथ बेचने वाले अगर एक तरह से फर्जी बाड़ा किए हैं तो उसको एक तरह से वहाँ पे जुर्माना भी देना पड़ सकता है बेचने वाले को। ठीक है, ये बात आप यहाँ पे समझ लें। लेकिन दूसरी बात है कि अगर दूसरी बात है कि अगर आपको ऐसा बोला जा रहा है तो पहले आप जो है उसको सही तरीके से वेरीफाई करने का प्रयास करें। कैसे? तो ज़मीन का जो भी खाता और खेसरा है, है ना, खेसरा है, इसको ये देखने का प्रयास करें कि ये पुराना जो है खतियान में क्या है और ये जो है नया खतियान में क्या है। ठीक है, ये देखने का प्रयास करें। नया में अगर ये बिहार सरकार हो गया होगा, जैसे आपने लिखा है कि नया में ये बिहार सरकार हो गया, तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि अगर ये नया में बिहार सरकार हो गया है तो पहले इसको सर्वे जो है तोड़ना पड़ेगा, उसके बाद ही आप जो है कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बात जो है आपको यहाँ पे इस तरीके से। लेकिन अभी फिलहाल अगर आपको ऐसे जो है अगर लगता है कि ये बिहार सरकार नहीं हुआ है और सब कुछ सही है, जो व्यक्ति से आप ज़मीन खरीदे उसका लगान शुल्क सब कुछ कट रहा था, तो आप एक बार चाहें तो जो रिजेक्ट के, के लिए आगे केस फाइल करके देख सकते हैं। वहाँ पे भी जो है एक तरह से वेरीफाई किया जाता है कि आपका दाखिल खारिज को क्यों रिजेक्ट किया गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पूछ रहे हैं सर जी मेरा ज़मीन शायद गरमजरुआ है और उसका कब्जा भी तीस ईयर है, बट रसीद जो है वो काटने का नहीं बोल रहा है, रसीद काटने वाला अब क्या करे? देखिए प्लीज़ रिप्लाई से, मैं पुअर फैमिली से हूँ, अगर आप हेल्प करें देंगे तो मैं आपका एहसानमंद रहूँगा। देखिए यहाँ पे हम आपको बता देना हम आपको बता देना चाहते हैं कि अगर आप जो एक तरह से गरमजरवा ज़मीन आपके दखल में है तो पहला काम आपको सीओ साहब को आवेदन करना चाहिए। हो सकता है कि वो एक तरह से, एक तरह से आपके बातों को संज्ञान में नहीं ले, अगर नहीं लेते हैं तो डायरेक्ट दूसरा नंबर में आप जिला अधिकारी के पास बंदोबस्त प्रक्रिया के लिए आवेदन करेंगे कि आपके पास जो है इतने सालों से दखल में है और आपको बंदोबस्त कर दिया जाए। अगर आपका उस पर घर बना हुआ है तो आपको एक तरह से वो सही रूप से बंदोबस्त कर दिया जाए, इसलिए कि वर्तमान में आप 30 साल से अधिक से वहाँ पे जो है रह रहे हैं। आगे की प्रक्रिया लेकिन फिर न्यायालय की है, जो कि अगर आगे पहले ये प्रयास करें फिर हम आगे बताने का प्रयास करेंगे।
सर मेरे पिता का मकान है, पिता ने हम दो भाई के नाम से खरीदी, बड़े भाई की दो बेटी है, एक बेटी की शादी हो गई है, मेरे तीन बच्चे, दो बेटा और एक बेटी की शादी हो गई है और एक बेटी की शादी हो गई है। दो बड़े भाई की बेटी जो है बेटी है ना की शादी हो गई तो क्या घर में उसका भी से जो है हिस्सा होगा? हम आपको बता देना चाहते हैं, ये आप जो है जो आपके भाई हैं वो अगर आपको सपोर्ट करेंगे, ठीक है, वो आपको सपोर्ट करेंगे, आप अपने नाम पे करवा लेंगे और एक तरह से लिखित तौर पे आप वो अगर एक ले लेंगे तो फिर आगे जो है शेयर नहीं होने का चांस है। नहीं तो बेटी अगर आगे चाहेगी तो आसानी से वो संपत्ति को हासिल कर सकती है, इसलिए कि पैतृक संपत्ति में जो है वो बेटी का भी अधिकार है। बंटवारा से पहले मेरे पिताजी कुछ जमीन बिक्री किए और जो है वो यहाँ पे उसके बाद बिजनेस करने के लिए हमने पैसा दे दिए। फिर जब बंटवारा हुआ तो वो बिक्री वाला जमीन मेरे नाम पे दे दिया गया। प्लीज सर बताइए क्या होना चाहिए। देखिए बंटवारा से अगर पहले मेरे पिताजी जो है कुछ जमीन बिक्री किए, ठीक है, अगर आपके पिताजी जमीन बिक्री किए बिजनेस करने के लिए और हमने पैसा जो है पैसे दिए, फिर जब बंटवारा हुआ तो वो बिक्री वाला जमीन मेरे नाम पर जो है वो दे दिया गया। देखिए अगर वो जमीन एक तरह से पिताजी के द्वारा और पिताजी के द्वारा ही जमीन का रजिस्ट्री भी किया गया तो ये कानून है कि वो एक तरह से अगर पैतृक संपत्ति है वो पिता के द्वारा बेचा है तो उसमें बिल्कुल आप जो का शेयर नहीं होगा, आपका एक अल, अलग शेयर बनेगा। और अगर आप रजिस्ट्री भी आपके द्वारा किया गया है तभी आपकी वो संपत्ति आपके शेयर में से जा सकती है, अन्यथा नहीं। मतलब रजिस्ट्री में अगर आप जमीन को लिखे होंगे, पिताजी सपोर्ट किए होंगे, तब आपका शेयर जाएगा, अन्यथा अगर पिताजी के द्वारा ही जमीन बेचा गया तो आपका वहां पे जो है शेयर नहीं बनेगा, आपको वो जो है बिक्री वाला आपके अंडर नहीं आएगा, वो तो बिक गया, वो पिता की संपत्ति जाएगी। अगला सवाल है कि सर मेरे नाम जो है यहाँ पे मुकेश मौर्य है, मैं यूपी से हूँ। सर मैं नाम से आ, मे, मेरे नाम से जो है वो पट्टा जमीन है, ये बात मुझे चकबंदी आई तब पता चला, बट मेरे पास इस जमीन का कोई का कोई नहीं है और एक जो है यहाँ पे व्यक्ति ने कुछ जमीन सेल कर दिया और अपना भी जो है वो छोटा सा घर बना लिया है, चकबंदी होने वाली है, सर मैं क्या करूं, प्लीज सर बताइए। देखिए देखिए एक चीज़ है कि सबसे पहले अगर वो चकबंदी है आपके पास, अगर पट्टा है ज़मीन का, है ना, ज़मीन का पट्टा अगर आपके पास है और एक व्यक्ति ने अगर कुछ उसको सेल कर दिया है और कुछ अपना भी जो है तो आप तो आपको एक तरह से उस पर एक्शन लेना चाहिए। अगर घर भी बना दिया तो मामला थोड़ा सा पेचीदा हो जाता है। देखिए, ज़मीन कब्जा करके और घर तैयार कर देना तो वो थोड़ा सा पे, पेचीदा मामला हो जाता है, ठीक है। लेकिन इसके लिए अगर आप चाहें तो एक बार पहले सहारा ले सकते हैं, आप चाहें तो एसडीएम कोर्ट का सहारा ले लें, ठीक है, और वहाँ पे केस फाइल कर सकते हैं, ठीक है, या एसडीओ कोर्ट में जो है केस फाइल कर सकते हैं। तो ये एक सहारा आपको ले लेना है, पहले एक, एक स्टेप आपको यहाँ से ले सकते हैं, हो सकता है यहाँ से सॉल्यूशन आपका निकल जाए। बाकी अन्यथा इसका सिविल में जाने के बाद तो ठीक है, प्रक्रिया होता ही है, और वहाँ पे जो भी जिसका भी एक तरह से सही तरीके से होगा, है ना, तो वहाँ पे एक विकल्प तो निकलता ही है, लेकिन पहले प्रोसेस आपको ये करना चाहिए। अगला सवाल है कि खतौनी में जो है वो गाटा संख्या व नाम नाम सही है, मगर नक्शे में जो है वो गाट संख्या के ऊपर का नीचे व नीचे का ऊपर हो गया है और हो गया है, दोनों खेत मिले हुए हैं, क्षेत्रफल लगभग बराबर है, नक्शे में गाटा संख्या अदल बदल हो जाए हो जाए। देखिए बिल्कुल हो जाता है। आप इसके लिए दो तरीके होते हैं, जिला अधिकारी का एक ऑर्डर हो जाता है, ठीक है, वो देखिए तुरंत सुधार नहीं होगा, नक्शे का रीप्रिंट तभी होगा, इसलिए सब कुछ डिजिटल नहीं हुआ है जो सुधार हो जाएगा, ये प्रिंट हो जाता है, अभी फिलहाल उसमें सुधार होने में समय लगता है। तो एक तो जिला अधिकारी का आप ऑर्डर उस पर ले सकते हैं, दूसरा चीज जो होता है आप सिविल से भी उसको सुधार करने का एक डिग्री ले सकते हैं, उस डिग्री का मान्य होगा, कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं लगा पाएगा, लेकिन उसका सही सुधार तभी हो सकता है जब अगर मान लेते हैं सर्वे का काम चल रहा है और उस पर आप एक्टिव रहेंगे तो उस समय जो है सुधार होने की संभावना पूरी रहती है। अगला सवाल है ये कि मेरा माँ के नाम से जमीन है और वो सौतेला भाई हिस्सा मांगता है, सीओ भी फैसला सुना दिया है पर भी है, पुलिस भी नहीं सुनता, आगे क्या करें? अगर आपका जो है खरीदा हुआ जमीन है और खरीदा हुआ जमीन है और आपके माँ के नाम से है तो कोई भी कानून जो है वो एक तरह से आ, उसमें दूसरे सौतेले भाई का शेयर उसमें नहीं बनता है, ये बात यहाँ पे स्पष्ट है, ठीक है। इसलिए कि उसमें जो उस माँ के जो वंशज होंगे उन्हीं को उन्हीं का सिर्फ शेयर बनेगा। अब सीओ फैसला सुना दिया है और तो तो पर भी नहीं वो मानता, वो तो आप ही के पक्ष में जो है फैसला दिए होंगे। आ, तो इसमें आ, इसमें अगर देखिए वो शेयर मा, मांगता है तो आप चाहें तो एक्शन ले सकते हैं, वो फैसला तो आपके पास है ही। अगर कोई जबरन कुछ करता है तो आप एसडीओ कोर्ट में उस पर धारा लगवा सकते हैं। इसलिए कि कानूनी प्रक्रिया के तहत भी अगर आपके माँ के नाम से संपत्ति है तो सौतेला भाई हिस्सा नहीं ले सकता है, नहीं ले सकता है।
अगला सवाल है कि आ, मेरे पिताजी के नाम से घर के बगल में गड्ढे का तथा मेरे कुआं से सटा जो है पौदारी का उपजा व एलआर एक्ट के तहत उन्नीस सौ तिरासी में भूमि जो है वहाँ पे प्रबंधन समिति के अध्यक्ष अन्यथा जो है पट्टा किया गया और इसमें हम लोगों का पुश्तैनी कब्जा भी है। पिताजी अब नहीं रहे, लेकिन अब हम लोग घर से आकर आ, बाहर रहने लगे और पता चला कि खतौनी में नाम नहीं है, इसे बंजर भूमि में के, में दर्ज करा लिया गया। हम लोग पहले बाहर रहते थे, हमको अब क्या करना होगा परिवार के नाम करने के लिए? आपको पुराना के अनुसार टाइटल सूट करना होगा पहला, ठीक है। दूसरा है कि ग्राम द्वारा बिना लेखापाल के हस्ताक्षर के के ही पट्टा कराने का जो है पदाधिकार समाप्त किए जाने का जो है कट ऑफ डेट जो है वो क्या है। देखिए, अगर ऐसा कुछ मामला है इसकी मान्यता कोर्ट में बिल्कुल नहीं है। अगर ग्राम द्वारा किया भी गया है और बहुत पहले का है, ठीक है, और उसके आधार पे कोई भी आगे का प्रोसेस नहीं चला तो नहीं है। उन्नीस सौ चौरासी में जो है मेरे घर के पास एक जमीन का खसरा का लेखापाल द्वारा जो है जारी प्रमाण पत्र पर हमारे पास है, उस पर जैसा ही जैसा ही अब पता चला कि खतौनी में हम लोगों का नाम नहीं है, नवीन प्रति में दर्ज हो गया, तो इसमें क्या करूं? इसमें हम आपको इसीलिए बताएं कि जो भी है मामला आप पुराना दस्तावेज पहले तैयार कर लें, आपका नया में क्या हुआ उससे कोई मतलब नहीं, पुराना सारा दस्तावेज आपको निकाल लेना है और ये वो तो वहाँ पे जो है मेंशन करना ही है कि नया में क्या कर दिया गया, और आपको टाइटल सूट कर देना है कि आपका जो है ज़मीन दूसरे यानी प्रति में जो है वो दर्ज कर दिया गया या बंजर भूमि में दर्ज कर दिया गया, तो उसका सुधार बिल्कुल होगा, लेकिन जो भी होगा वो सिविल कोर्ट से होगा, ठीक है, आपको इसके लिए सिविल कोर्ट ही जाना होगा। अगला सवाल है कि नमस्ते सर, सर अभी कोर्ट में केस जो है पेंडिंग है, पैंतीस साल पहले है और उस जमीन पर हाई जो है यहाँ पे टेंशन इलेक्ट्रिक थ्री पोल डाल रखा है, अभी टाउन के अंदर तीन किलोमीटर बाहर न्यू ऑफिस को ट्रांसफर कर रहे हैं। सर अभी बोलिए कि एक ही पोल से पूरा वायर का कनेक्शन करने के है ना करने के लिए किससे संपर्क करें, ठीक है। पेंडिंग जो है यहाँ पे जमीन का जो है चार साइड, बिल्कुल आपको ना ये ये अगर इलेक्ट्रिक वायर संबंधी जो भी है वो सारा अनुमंडल के एसडीओ देखते हैं तो आप उन्हीं से संपर्क करें, ठीक है। तो आपको जो भी है उससे संबंधित प्रॉब्लम है तो आपको एसडीओ के पास ही इसके लिए जाना होगा। अगला सवाल है कि सर नमस्कार, मेरा एक सवाल है कि मेरी ज़मीन पर मेरा कब्जा दो पीढ़ी से है और वह ज़मीन सर उन्नीस सौ उन्नीस में घास जो है घास की थी, तब से आज तक मेरे कब्जे में है। उन्नीस लेकिन 1955 में किसी दूसरे का नाम से हो गई और मेरा नाम उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नवासी में दूज है और मेरे पास जो है वो बुजुर्ग जो कि 60 से 70 साल के गवाह हैं और मैं बारह मैं बारह साल के, से लड़ रहा हूँ। मुझसे आसान मुझे आसान है कि आप कुछ कानून उपाय बताएं। देखिए, आप लड़ रहे हैं और सबसे पहली बात है जिसका नाम दर्ज हो गया है, आप कैसे लड़ रहे हैं वो बात आपको टाइटल सूट करना होगा, आप कोर्ट से टाइटल सूट कीजिए।
केस को आगे बढ़ाते रहिए, केस को में विलंब नहीं कीजिए। अपना जो भी दस्तावेज है उसको आप रेडी रखिए। जैसे पुराना जो भी संबंधित दस्तावेज है, जैसे आपने 1919 की बात कही तो 1919 के टाइम की जो भी दस्तावेज है, जमीन का खतियान हो, रसीद हो, जमाबंदी हो, अगर वो सब आपका जो भी अवेलेबल होता है, ठीक है, तो आप उसको सबूत के रूप में पेश कर सकते हैं, ठीक है। और बिल्कुल आसानी तरीके से आप इसको जीत हासिल करेंगे। इसमें तो कुछ है ही नहीं कि आपका अगर मान लेते हैं किसी के नाम से अगर दर्ज हो गया तो उसका भी, उसको भी प्रूफ दिखाना होगा कि आपका जो, आपके जो नाम पे दर्ज हो गया उसका आधार क्या है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।